नमस्कार। जब pati patni के बीच में लड़ाई हो तो ध्यान रखना, आपको ये बातें ध्यान रखनी होगी। हर pati patni के बीच में लड़ाई होती है, छोटी मोटी नोक झोंक होती है, कभी कभी तेज नोक झोंक भी हो जाती है, लेकिन जो pati patni इन बातों का ध्यान रखते हैं ना, उनके घर में बड़े बड़े क्लेश नहीं होते हैं, बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ नहीं होती हैं। ऐसी, ऐसे कोई pati patni नहीं होंगे, ऐसे कोई कपल नहीं होंगे जिनके किसी मुद्दे पर सेम विचार मिलते हों। किसी के विचार ऊपर होंगे, किसी के विचार नीचे होंगे, कुछ न कुछ ऐसा मुद्दा तो जरूर होगा। इसलिए अपन कहते हैं कि बहुत सारे कपल ऐसे होते हैं जिनके कभी लड़ाई नहीं होती है। It is impossible. ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है कि ऐसा कोई कपल हो और उसके लड़ाई ना हो। हर कपल के लड़ाई होती है, हर pati patni के बीच में लड़ाई होती है, किसी के कम होती है, किसी के ज्यादा होती है, किसी न किसी विचार पे, किसी न किसी टॉपिक पे दोनों के विचार सेम नहीं मिलते हैं। तो जब कपल के बीच में लड़ाई हो, जब pati patni के बीच में किसी भी बात को लेकर कोई भी मुद्दा हो, तो जब आपकी हॉट बातें हो एक दूसरे से, तो ये बातें ध्यान रखना, वरना आप लड़ाई में क्या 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 कर जाओगे। फिर जब लड़ाई शांत होगी ना pati patni के बीच में, फिर आपको पता चलेगा कि यार मुझे ये नहीं कहना चाहिए था, मुझे वो नहीं करना चाहिए था, मैंने वो करके गलती कर दिया। फिर रिग्रेट करोगे आप, और फिर रिग्रेट करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि आपके हाथ से बात निकल चुकी होगी। सबसे पहले तो pati patni के बीच में कोई भी बात हो, छोटी मोटी नोकझोंक हो, एक बात हमेशा ध्यान रखना, कभी भी गाली गलौज का प्रयोग मत करना। हाँ, आप उसे तेज में बोल सकते हो या कुछ और वर्ड बोल सकते हो, लेकिन कभी गाली गलौज का वर्ड मत उपयोग में लेना। जब आप पत्नी को गाली दोगे तो क्या पत्नी सहन करेगी? No, never. क्या पत्नी पति को गाली देगी तो पति सहन करेगा? No, never. आपके बीच में कितनी लड़ाई हो जाए, लेकिन अगर pati patni अगर एक दूसरे के गाली गलौज नहीं करेंगे ना, तो वह लड़ाई थोड़ी देर बाद शांत हो जाएगी। और जब आप एक दूसरे को गाली गलौज दोगे ना, जब लड़ाई शांत होगी ना, तब आपको महसूस होगा, अरे यार मैंने उनको एक गाली दे दी। पति को महसूस होगा, यार मैंने पत्नी को एक गाली दे दी।
pati patni एक दूसरे की लड़ाई भूल जाते हैं, लेकिन वो दी हुई गाली कभी नहीं बोलते हैं, वो मन में कचोटती रहती है। इसलिए कितनी भी बड़ी लड़ाई हो जाए आपसे, pati patni एक दूसरे के गाली का प्रयोग ना करें, वरना आपका जो लड़ाई है ना, आपका जो मुद्दा है ना, बड़ा बन सकता है और यह हमेशा आपके लिए दरार पैदा कर सकता है। जब pati patni के बीच में लड़ाई होना तो पत्नी के पीयर पक्ष को इन्वॉल्व ना करें। बहुत से जने क्या करते हैं, पत्नी से लड़ाई होती है तो पत्नी के पीयर पक्ष को इन्वॉल्व करते हैं। क्या कहते हैं, तेरी माँ ऐसे कहती है, तेरी माँ तेरे को सिखाती है, तेरे बाप ऐसा तेरे को कहता है, तेरे बाप ऐसा तेरे को सिखाता है, तेरा भाई ऐसे सिखाता है। मतलब पीयर पक्ष की आलोचना शुरू करने करते थे अपनी पत्नी के सामने। कभी भी ध्यान रखना, लड़ाई हो तो पत्नी के पीयर पक्ष को उसमें इन्वॉल्व ना करें। अगर आप उनको आपकी लड़ाई में इन्वॉल्व किया ना तो आपकी जो लड़ाई है ना, आपकी जो नोक झोंक है ना, बहुत बढ़ सकती है। क्यों? क्योंकि उनका कोई रोल नहीं है। कोई वाद विवाद, कोई मुद्दा हुआ तो आप pati patni दोनों के बीच में हुआ है, आप उनको इन्वॉल्व क्यों करते हो? अगर उनको इन्वॉल्व करोगे ना तो आपके लिए बड़ी परेशानी का सबब हो सकता है। तो ऐसा कभी मत करना। और थर्ड, अधिकतर क्या होता है, pati patni के बीच में नोकझोंक होती है ना, तो क्या होता है, एक की गलती दूसरों पर ढोलने की कोशिश करते हैं। और ये नहीं तूने किया होगा, pati patni हो गया तो तूने किया होगा, तूने ही किया ऐसा है, मतलब अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करते हैं। पत्नी अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करती है, पति अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करता है। तो फिर उस मुद्दे पर क्या होगा, उस मुद्दे पर लड़ाई होनी है। कोई भी गलती हुई हो तो एक्सेप्ट करें कि यह गलती मैंने की है। अगर आप उस गलती को स्वीकार नहीं करोगे, आप उस गलती को अपनाओगे नहीं और दूसरों पर ढोलते रहोगे, तो वह आपके लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी। इसलिए pati patni अगर दोनों से किसी से भी गलती हो तो तुरंत एक्सेप्ट करें कि नहीं, हाँ मेरे से गलती हुई, I am sorry, I will take care in next time, मैं नेक्स्ट टाइम ध्यान रखूं। बस मुद्दा वहीं खत्म, लड़ाई वहीं खत्म, बात तो आगे क्यों बढ़ाना। बहस के दौरान जिद्द न बने। pati patni या कोई भी हो, अगर आपसे बहस हो रही है ना तो बहस के दौरान जिद्दी नहीं बने, नहीं मैं नहीं मानूंगा, मैं ऐसा नहीं करूंगा। चलो सामने वाले से गलती भी हुई, अरे यार वो पत्नी है, अरे यार वो आपका पति है। अगर pati patni दोनों से कोई भी गलती हो गई ना तो आप ये मत करें नहीं गलती हुई तो हुई कैसे, बस ऐसे अड़ना नहीं, जिद्दी नहीं होना, एक दूसरे से झुक जाना, तभी आपका रिलेशन लंबा चलेगा। पुराने मुद्दों का न उछाले। कभी कभी क्या लड़ाई होती है ना पति pati patni के बीच में, तो क्या करते हैं पुराने गड़े मुर्दे उखाड़ के लाते हैं। पति भी उखाड़ो, तूने उस वक्त ये किया था तो भी मैंने ये किया। पत्नी पति को कहती है आपने उस वक्त ऐसे किया था तो भी मैंने ऐसे किया था। मतलब लड़ाई अभी हो रही है, प्रेजेंट टाइम पे किसी मुद्दे को लेकर हो रही है, तो आप अपने गड़े मुर्दे मत निकालें। हो सकता है कि पिछले पुराने समय में आपकी गलती रही हो, पति की गलती रही हो या पत्नी की गलती रही हो, उस मुद्दे को लेकर अभी के प्रेजेंट टाइम में लड़ाई करना वो सही नहीं है, वो जस्टिफाई नहीं है। छोटी मोटी नोकझोंक हो रही अभी हो रही आपके बारे में, अगर आप पुराना मुद्दा निकाल कर लाओगे ना तो वह मुद्दा बड़ा बन जाएगा और आप दोनों के बीच में कटुता आ जाएगी। इसलिए कोई भी बात हो, कोई भी नोक झोंक हो ना, तो पुराने गढ़े मुद्दे ना उकाले, पुरानी बात को निकाल कर ना लाए। अगर वो लाएंगे ना तो pati patni के बीच में लड़ाई नहीं, बहुत बड़ा बखेड़ा भी हो सकता है। आप दोनों के बीच में कोई लड़ाई हुई तो गुस्से पर बिस्तर पर न जाए, उस लड़ाई को आज लड़ाई हुई तो आज ही शांत करें। अगर आप गुस्से पे बिस्तर पे जाएंगे, पूरी रात भर आपको नींद नहीं आएगी, दिमाग में टेंशन रहेगा, गुस्सा रहेगा, सुबह उठेंगे तो सुबह भी आपका मूड सही नहीं रहेगा, सुबह भी आपका दिमाग खराब रहेगा। और बस तो कुछ भी लड़ाई हो ना तो उस लड़ाई को उसी दिन खत्म कर दे और शाम को जब बिस्तर पे जाए तो फ्री माइंड पे जाए। सुबह उठेंगे तो वापस फ्रेश उठेंगे और एक दूसरे pati patni एक दूसरे वापस बात करेंगे। जो भी कोई गिला शिकवा हो तो उसे उसी दिन खत्म करें। उस गिले शिकवे को लेकर बिस्तर पर न जाएं। आप जाओगे तो आपको नींद नहीं आएगी, आपका दिमाग खराब होगा और आप सुबह उठेंगे तो भी आपका दिमाग खराब रहेगा उस बात को लेकर। इसलिए कुछ भी हो, कोई सा भी मुद्दा हो, रात को ही खत्म करें।